इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है. हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते. किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले. अगर आप इस विडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी New Sir Hatch Tablet दो दवाओं से मिलकर बना है यह विभिन तरीकों से high blood pressure को नियंतरित करने में मदद करता है यदि high blood pressure का इलाज नहीं किया जाता है तो आगे चलकर hot attack, stroke और kidney fail होने जैसी समस्याएं हो सकती है आप नुसार Hatch Tablet को भोजन के साथ या भोजन के बिना ले सकते हैं डोज आपकी condition और दवा के प्रती आपके response पर निर्भर करेगी हर दिन इसे एक ही समय पर खाने की कोशिश करें जब तक आपका डॉक्टर आपको मना नहीं करता तब तक इस दवा को लेते रहना आवश्यक है इसमें diuretic यानि की water pill होता है और इसके कारण आपको अधिक बार पेशाब जाना पड़ता है इसलिए सोने की चार घंड पहले इस दवा को लेने से बचना बहतर रहता है अगर आप बहतर महसूस करने लगे हैं तब भी अधिक लाप के लिए नियमित रूप से इस दवा का इस्तिमाल करें आमतोर पर high blood pressure में लक्षन नहीं होते हैं और अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपका hot attack या stroke का जोखिम बढ़ सकता है The most common side effect is dizziness Other side effects include feeling tired, nausea, diarrhea, headache and decreased blood pressure बार बार पेशाब आना इस दवा का side effect नहीं है यह hydrochlorothiazide का उद्देश है और यह आपके blood pressure को नियंत्रित करने में मदद करता है आपको अन्य side effect का अनुभव हो सकता है लेकिन अधिकतर दूरलब है आप अपनी दवाओं के साथ आने वाले leaflet को जरूर पढ़ें और अगर आप side effect से परेशान है या उनमें सुधार नहीं हो रहा है तो अपने doctor को बताएं आपकी खुराक को adjust करना या किसी अन्य दवा को try करना संभव हो सकता है गरभावस्था के दौरान इस दवा को लेने की सलाह नहीं दी जाती है अगर आपको kidney या liver की बीमारी, हिरदय में समस्या या diabetes है तो आपको इसे लेने से पहले अपने doctor से पूछना चाहिए शराब पीना आपके blood pressure को कम कर सकता है और इससे side effect हो सकते है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को like करें और साथ ही हमारे चैनल को subscribe करके notification bell icon पर click करें और all notification को click करें धन्यवाद